दोस्तों नमस्कार, मैं हूं dr. pradeep प्रसन्न। आप सबका स्वागत है hindi ki bindi चैनल पर। हिंदी भाषा, हिंदी व्याकरण, हिंदी साहित्य से संबंधित तमाम तरह के तथ्यात्मक टॉपिकों की जानकारी हम इस चैनल के माध्यम से देते हैं। आइए आज नया टॉपिक कुछ सीखते हैं। विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं हिंदी पत्र लेखन में एक नए भेद अधिसूचना को लेकर के। प्रतियोगी परीक्षा एवं अकादमिक परीक्षाओं में पत्र लेखन संबंधित अनेक प्रश्न आते रहते हैं और हमने पूर्व में पत्र लेखन की कुछ वीडियो बनाई है, कुछ टॉपिक और शेष हैं, उनकी वीडियो बना रहे हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पूर्व आप सबसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने hindi ki bindi चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को जरूर दबाएं ताकि कोई वीडियो आप मिस न कर पाएँ। आइए तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। अधिसूचना। किसी भी सरकारी राजपत्रित अधिकारी की नियुक्ति, पदोन्नति, अवकाश प्राप्ति, त्यागपत्र तथा सरकारी नियमों, आदेशों व आज्ञाओं की राज्य सरकार द्वारा की गई घोषणाओं को अधिसूचना कहते हैं। अधिसूचनाएं किसी व्यक्ति विशेष से संबंधित भी हो सकती हैं, किंतु इनका संबंध सामान्य जनता से होता है, इसलिए इन्हें राजकीय राजपत्र में अनिवार्यतः प्रकाशित किया जाता है तथा आवश्यक होने पर समाचार पत्र में भी प्रकाशित कराया जाता है। अधिसूचना किसी अधिनियम के अंतर्गत जारी की जाती है तथा अन्य पुरुष शैली में लिखी जाती है। यह पत्र सरकार के राजपत्र गजट में प्रकाशित किया जाता है। सरकार के द्वारा बनाए गए नियमों, उपनियमों, आदेशों, नीतियों, शक्तियों के लागू होने के लिए अथवा उनमें संशोधन आदि करने के लिए जिस पत्र में सूचना प्रकाशित की जाती है वह अधिसूचना पत्र कहलाता है। सरकार के राजपत्रित अधिकारियों की को कोई कार्यभार देने के लिए अथवा उनके अधिकारों की जानकारी देने के लिए भी अधिसूचना पत्र जारी किया जाता है। यह पत्र प्रायः सचिव स्तर के अधिकारी के द्वारा जारी किया जाता है। इस पत्र में पत्र प्रेषिती अधिकारी का नाम, पदनाम व पता सबसे नीचे बाईं ओर अंकित किया जाता है। एक उदाहरण से अधिसूचना पत्र कैसे लिखा जाता है हम उसको स्पष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। राजस्थान सरकार ऊर्जा विभाग द्वारा जारी अधिसूचना पत्र इस प्रकार है।
राजस्थान सरकार ऊर्जा विभाग क्रमांक जो भी है वो लिख देना है, जयपुर या जहाँ भी स्थान है। दिनांक जिस तारीख को पत्र लिखा जा रहा है, अधिसूचना। राजस्थान सरकार केंद्रीय अधिनियम 1948 की धारा उनतीस की उपधारा दो के अंतर्गत प्रदत्त शक्तियों का उपयोग करते हुए कोटा तापीय विद्युत गृह कोटा में छठी इकाई स्थापित करना चाहती है। अतः एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि यदि कोई भी इस परियोजना के संबंध में प्रतिवेदन करने का इच्छुक हो तो वह अपना प्रतिवेदन इस अधिसूचना के जारी होने से दो माह की अवधि के अंदर सचिव राजस्थान राज्य विद्युत वितरण निगम, विद्युत भवन, विद्युत मार्ग, ज्योति नगर, जयपुर को प्रेषित कर सकता है। राज्यपाल महोदय की आज्ञा से हस्ताक्षर हस्ताक्षरकर्ता का नाम, उपशासन सचिव, ऊर्जा विभाग, जिनको प्रतिलिपि भेजी जाती है उनके नीचे नाम आ जाएंगे। प्रतिलिपि निम्नलिखित को सूचनार्थ प्रेषित। सचिव राजस्थान राज्य विद्युत वितरण निगम जयपुर, अधीक्षक राजकीय मुद्रणालय जयपुर। ये तो विद्यार्थियों, ये थी आज की वीडियो अधिसूचना प्रपत्र को लेकर के। आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। यदि अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और हिंदी की बिंदी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। यदि आपके मन में कोई सवाल है, कोई प्रश्न है, कोई जिज्ञासा है, किसी विशेष टॉपिक को आप समझना चाहते हैं तो कमेंट्स के माध्यम से बताइए, हम उसका समाधान करने की कोशिश करेंगे। वीडियो आपने पूरी देखी, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।